हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
एफबीआई गवाह को लेकर बचाव पक्ष की बहस पूरी। बहुचर्चित एएनएम भंवरी देवी की अपहरण और हत्या के चलते मंगलवार को अनुसूचित जाति जनजाति अदालत में सुनवाई हुई। सीबीआई की ओर से एफबीआई गवाह अंबर बी कार के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बयान दर्ज करवाने को लेकर पेश किए प्रार्थना पत्र पर बचाव पक्ष की बहस पूरी हो गई। बचाव पक्ष की ओर से अधिवक्ता हेमंत नाहटा ने अपने पक्ष में दलीलें पेश करते हुए कहा कि सीबीआई केवल समय बर्बाद कर रही है, क्योंकि 15 फरवरी को सीबीआई ने प्रार्थना पत्र पेश किया था और कहा था कि मार्च-अप्रैल में गवाह आने को तैयार हैं, लेकिन अभी तक गवाह नहीं आई है। अब सीबीआई चाहती है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से गवाही हो, लेकिन ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। सीपीआरसी के तहत 275 में जो प्रार्थना पत्र पेश किया है उसके प्रावधान इस केस में लागू नहीं होते हैं। सीबीआई इस मामले को लेकर लंबा कर रही है। 7 साल बीत जाने के बावजूद अभी तक सीबीआई की गवाही पूरी नहीं हो पाई है। कोर्ट ने सभी पक्षों को सुनने के बाद प्रार्थना पत्र पर आदेश के लिए 30 अक्टूबर की तारीख निर्धारित की है। जेल प्रशासन पर आरोपियों की ओर से धमकाने के आरोप लगाए जा रहे हैं। कल आरोपी सोहन लाल ने प्रार्थना पत्र पेश किया था। मीडिया में आने के बाद जेल प्रशासन द्वारा और ज्यादा सख्ती दिखाने पर सोहन लाल ने आज एक बार फिर नया प्रार्थना पत्र दिया है। वहीं कैलाश और पुखराज ने भी आज जेल प्रशासन के खिलाफ प्रार्थना पत्र पेश किया है। कोर्ट ने इन प्रार्थना पत्रों को देखते हुए 22 अक्टूबर को जेल प्रशासन से रिपोर्ट मांगी है, अन्यथा जेल अधीक्षक को व्यक्तिगत रूप से कोर्ट में पेश होने के लिए कहा गया है। जोधपुर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।